जय हिंद एस्पिरेंट्स। तो AOC के GS Quiz में आप सबका welcome है हमारे अपने प्लेटफॉर्म defence adda पे। तो जल्दी से आके सेशन को लाइक एंड शेयर करो ताकि मैं आज की क्लास को स्टार्ट कर सकूँ। बिल्कुल जी। हम्म, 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 मैम आज क्या होने वाला है? तो AOC की शायद मुझे लगता है कि मैं पहली क्लास लेके आई हूँ और आज मैं आपको बताऊंगी कि आपके जो जीएस का पेपर है यहाँ पे क्वेश्चंस किस किस लेवल के आएंगे, किस टाइप के आ सकते हैं, ठीक है। सो बिल्कुल जी हाँ, ये क्विज है जो, जो आपको आपके AOC में जीए जीएस के नंबर पूरे अचीव कराने में हेल्प करेगा। तब जीए के अंदर होती है जनरल अवेयरनेस, जो कि करंट का टॉपिक होता है, वो मैं नहीं करा रही हूँ, लेकिन मैं जनरल स्टडीज वाला टॉपिक आपका कवर करा रही हूँ। सो my dear, आप सभी का welcome. जी हाँ, सबसे पहले तो आप सबका welcome हमारे प्लेटफॉर्म पे। अभी तक भी अगर आपने सेशन को लाइक एंड शेयर नहीं किया, सबसे पहले सेशन को लाइक कर दो, सबसे पहले शेयर कर दो। जी हाँ बिल्कुल जी। और यहाँ से जितने बच्चे भी आ चुके हैं, जल्दी जल्दी good evening, good evening, good evening. एक काम करती हूँ कि मैं भी सेशन को लाइक एंड शेयर कर देती हूँ, है ना, शायद उसके बाद आपको समझ में आए कि हाँ अब हमको भी सेशन को लाइक एंड शेयर करना है। तो गाइस ये मैं गई होम पेज पे, ठीक है, और यहाँ से मैं कर रही हूँ सेशन को लाइक एंड शेयर। चलो जी, सो मैंने कर दिया है सेशन को लाइक भी और शेयर भी, और ढिनचक मोड से सेशन लाइक एंड शेयर हो चुका है। चलो जी जल्दी से आओ, फिर बच्चा चलते हैं आगे। बिल्कुल जी जल्दी आ जाइए मेरे प्यारों। कभी-कभी कहते हो कि मैम आपने क्लास जल्दी स्टार्ट नहीं की, अब जब मैम क्लास जल्दी स्टार्ट कर दे तब आप लोग आते नहीं हो, ना ही मुझे यहाँ पे आप लोगों के नाम दिखाई दे रहे हैं, ना ही आप लोगों के कमेंट्स दिखाई दे रहे हैं। और भाई AOC का एग्ज़ाम है, आपको पता है कि AOC का एग्ज़ाम है और बहुत कुछ AOC में होने वाला है। जीएस का क्विज लेके आई हूँ, उसके बाद भी यहाँ पे कोई नहीं दिखाई दे रहा, बहुत गलत बात है। सो मेरे प्यारों, मैं करने जा रही हूँ सेशन को स्टार्ट। अब आप आओ या नहीं आओ, नहीं आओ ये आपकी मर्जी, क्योंकि 25 मिनट के अंदर मेरे को 25 क्वेश्चन सोल्व कराने हैं, यानी कि एक क्वेश्चन आपका एक मिनट का मैं आपको देने जा रही हूँ, ठीक है। सो जिसने अभी तक ऐप को डाउनलोड नहीं किया, सबसे पहले ऐप को डाउनलोड कर लो, क्योंकि ये जो आज का पीडीएफ है वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट ऐप पे अपलोड करवा दिया जाएगा। defence adda को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से defence adda को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और आप है मेरे साथ साइंस बाय निहारिका राठौर में, और आज मैं क्या कराने जा रही हूँ, AOC exam के लिए मैं आपको जीएस पढ़ा रही हूँ। अब इस जीएस में क्या है, आपकी पूरी जनरल स्टडी। जी हाँ, इस जीएस में पूरी आपकी जनरल स्टडी है जो मैं आपको कवर कराने जा रही हूँ। तो let's start the today session. सबसे पहले जो आर्टिकल स्टार्ट करते हैं वो हम करेंगे स्टैटिक के साथ। किसके साथ? तो देखो यहाँ पे मैंने बकायदा ना टॉप क्वेश्चन के ऊपर लिखवा दिया है कि कौन सा आपका स्टैटिक का क्वेश्चन है, कौन सा आपका इंग्लिश का जाएगा, हिंदी का जाएगा, जो भी है, ठीक है। सो यहाँ पे wings to success, good evening ma'am, हे बच्चा good evening. So first question आपके एग्जाम में बच्चा, ये आपका क्विज है, it is a kind of mock test.
अब आप देख लें कि आपके AOC में ऐसे क्वेश्चंस आएंगे ही आएंगे। Munda is the dance form of, जो मुंडा है ये डांस है, ये नृत्य है, किस चीज का है, ये कहाँ कौन से आपके स्टेट का नृत्य है बच्चा? यह एक जनजाति है, यानी कि ये एक ट्राइबल डांस है। जी हाँ, ये एक ट्राइबल डांस है। सबसे पहले मुंडा जो है यह एक ट्राइबल डांस है। अब ये कौन से स्टेट की ट्राइब का डांस है? उत्तराखंड, झारखंड, आंध्र प्रदेश या केरला? दो राइट, राइट आंसर क्या आ जाएगा? जी हाँ, जी हाँ बच्चा, इस, इस ट्राइब का नाम होता है जादूर। जी हाँ, जादूर, जी हाँ जादूर, और साथ में एक ट्राइब और पाई जाती है जेना। तो जादूर और जेना ट्राइब का यह आप लोगों का क्या है, डांस है। It is a tribal dance. तो ये कौन से स्टेट का ट्राइबल डांस है? तो यहाँ पे विंग्स टू सक्सेस ने बोला है मैम ऑप्शन नंबर टू, बहुत बढ़िया। जी हाँ, यह झारखंड का, झारखंड की ट्राइब जादौर और जेना का ट्राइबल डांस है। ठीक है, तो डांस फॉर्म आपके एग्जाम में आएंगे ही आएंगे। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? अगला क्वेश्चन आप लोगों से पूछ रहा है इंडिया के बारे में कि इंडियाज ओल्डेस्ट यूरोपियन चर्च, जिसका नाम क्या है, Saint Francis, Saint Francis church, Saint Francis. तो इंडिया का सबसे जो ओल्डेस्ट चर्च है जिसका नाम है सेंट फ्रांसिस, ये कौन से शहर में है? ये आपका मैरागांव में है, ठीक है, नागापट्टनम में है, कोचीन में है या फिर पणजी के अंदर है? बहुत प्यारा क्वेश्चन, देखती हूँ इस क्वेश्चन का राइट आंसर कितने बच्चे देंगे। गाइस सेशन को लाइक एंड शेयर कर दो, क्योंकि यहाँ पे आपके 25 क्वेश्चन वो हैं जो बिल्कुल आपके जीएस में आएंगे। तो यहाँ से आपके 25 नंबर की मैं पूरी जीएस कवर करा रही हूँ। भू भ्रम में मत रहना कि मैम खाली साइंस करा रही है। यहाँ पे मैंने शुरुआत ही आपकी स्टैटिक जीके के साथ की है। दो राइट आंसर क्या आ जाएगा जल्दी से, दो जल्दी से राइट आंसर क्या जाएगा ना? यहाँ पे कोई लाइक है ना यहाँ पे कोई शेयर है। तो यहाँ पे अर्जुन कह रहे हैं ma'am Cochin, wings to success कह रहे हैं मैम नागापट्टिनम। नहीं बच्चा, राइट आंसर जाएगा कोचीन। जी हाँ, तो कोचीन के अंदर है आप लोगों का सबसे पुराना चर्च। यह चर्च कितने साल पहले बना था बोलो जी? यह चर्च कब बना था? तो यह चर्च पोर्तुगीज ने बनवाया था, पोर्तुगीज ने बनवाया था। कब बनवाया था? तो यह चर्च 1510 में बना था। कब बना था? 1510 में बना था। अगला क्वेश्चन क्या है? The last supper is a famous Renaissance painting was masterpiece of. जी हाँ, लास्ट सपर एक प्रसिद्ध चित्रकारी है जो किसने करी थी? बहुत प्यारा क्वेश्चन। तो आप देख रहे हैं कि स्टैटिक के अंदर आपके हर चीज के क्वेश्चन आ रहे हैं, चाहे वो डांस हो, चाहे वो किसी बिल्डिंग के ऊपर हो, चाहे वो किसी पेंटिंग के ऊपर हो, और ऐसा ही फॉर्मेट आपके एग्जाम में आएगा। दो यहाँ से राइट आंसर क्या आ जाएगा जल्दी से, यहां से राइट आंसर क्या आ जाएगा बच्चा? तो जो लास्ट सपर है ये फेमस पेंटिंग किसने बनाई थी? लियोनार्डो दा विंसी ने बनाई थी। किसने बनाई थी? लियोनार्डो दा विंसी ने ये आपकी पेंटिंग बनाई थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या जाएगा।
Tillana is the format of, Tillana जो है यह एक फॉर्मेट है। अब यह किस चीज का फॉर्मेट है? तो बच्चा तिलाना जो है यह एक प्रकार का डांस है। तिलाना एक प्रकार का डांस है। यह डांस कौन से स्टेट से बिलोंग करेगा, ठीक है, अब आपको ये बताना है। तो ये डांस जो बिलोंग करेगा ये करेगा तमिलनाडु के साथ। किसके साथ? तमिलनाडु की स्पेलिंग को ठीक कर दिया जाए, ये बिलोंग करेगा तमिलनाडु के साथ। अब इस तमिलनाडु की हिंट मिलने के बाद क्या आप मुझे ये बता पाएंगे ये कौन से डांस का फॉर्मेट है? ये कथक का है, कुचिपुड़ी का है, जी हाँ कुचिपुड़ी का है, उड़ीसी, उड़ीसी का है या फिर भरतनाट्यम का है? अब तो आप मुझे राइट आंसर दे सकते हैं। विपुल अर्जुन, बहुत बढ़िया, दो राइट आंसर क्या जाएगा? भरतनाट्यम। जो बच्चा तिलाना है यह तमिलनाडु के भरतनाट्यम डांस का ही एक रूप है। तो राइट आंसर क्या जाएगा? राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। जी हाँ, राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। अगला क्वेश्चन क्या है बच्चा, इनमें से कौन सितार के साथ संबंधित नहीं है? जी हाँ, ये सारे के सारे क्या है, ये सारे के सारे आपके संगीत वादक है। तो बच्चा संगीत वादक कुछ ढोलक बजाते हैं, कुछ तबला बजाते हैं, कुछ सितार बजाते हैं। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि इनमें से कौन आपके सितार के साथ संबंधित नहीं है? <clears throat> अमीरो खुसरो, रविशंकर, उस्ताद अलाउद्दीन खान या विलायत अली खान। दो राइट आंसर क्या जाएगा? बहुत प्यारे क्वेश्चन है आपके एग्जाम में, जनरल स्टडी में, यानी कि आपके एग्जाम में जीएस में ऐसे क्वेश्चंस आएंगे। आप लोगों की शिकायत थी कि मैम एक, मतलब आप लोगों की शिकायत थी कि एक बार भी प्रिपरेशन नहीं करवाई गई, तो इसलिए मैं 25 मिनट का ये क्विज टेस्ट लेके आई हूँ जिससे कि आपकी प्रिपरेशन हो पाए। और अगर आज आपका रिजल्ट अच्छा आता है, आप लोग अच्छे से पढ़ाई करते हैं, तो मैं वादा करती हूँ मैं डेली आपके एग्जाम तक आपको जनरल स्टडी पढ़ाऊंगी AOC एग्जाम की, ठीक है। उस्ताद अलाउद्दीन खान, बच्चा ये आपकी क्या बजा रहे थे? ये सरोद वादक थे। ये क्या थे? सरोद वादक थे। अगर बात करें अमीरो खुसरो तो ये आपका सितार बजाया करते थे। रविशंकर यह भी सितार बजाते थे और विलायत अली खान भी सितार बजाते थे, लेकिन उस्ताद अलाउद्दीन खान यह सरोद वादक थे। क्या थे? सरोद वादक थे। तो मैंने नाम लिख दिया है। अगला क्वेश्चन क्या है बायोलॉजी का? Ferns belongs to which division of plant? बच्चा फर्न्स किस वर्ग में आते हैं? सबसे पहली बात यह है आपके पौधा, ये आपके प्लांटे किंगडम में ही पाए जाते हैं। जी हाँ, ये प्लांटे किंगडम में होते हैं। इनको बोलते हैं क्रिप्टोगैमिया। <clears throat> इनको बोलते हैं क्रिप्टोगैमिया। बच्चा ये फर्न्स नाम क्यों दिया गया है? क्योंकि जो इनकी पत्तियां होती हैं वह शंख के आकार की होती है। जी हाँ, शंकु आकार की होती है, इनकी पत्तियां शंकु आकार की होती हैं, इसीलिए शंकु मतलब यहाँ पे शंख, जी हाँ शंख लिख दो। इनकी पत्तियां शंख आकार की हैं, इसीलिए इनको हम फर्न्स कहते हैं। अब फर्न्स जो है यह आपके क्रिप्टोगैमिया की कौन सी डिवीजन में पाए जाते हैं? तो बच्चा एक होते हैं क्रिप्टोगैम्स, एक होते हैं जिम्नो। तो बच्चा यहाँ पे जिम्नो तो जाएगा ही नहीं, ठीक है। अब एंजियोस्पर्म जाएगा, थैलोफाइटा जाएगा, टेरिडोफाइटा, तो एंजियोस्पर्म्स भी नहीं जाएगा। जी हाँ, यहाँ पे ये बिलोंग करेंगे टेरिडोफाइटा से। जी हाँ, किससे करेंगे? टेरिडोफाइटा से। तो बच्चा इस टाइप से क्वेश्चंस आपके बायो के भी आएंगे, आपके स्टैटिक के भी पूछे जाएंगे, ठीक है। अब्बा डब्बा स्किप। जी हाँ ma'am, I am facing problem regarding my exam centre. Amandeep ji, क्या प्रॉब्लम आ रही है मेरे बच्चा? <clears throat> एक बार बताओ मुझे कि आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है। बच्चा यहाँ पे क्वेश्चन कहता है कि टेरिडोफाइटा के लिए कौन सा कथन सही नहीं है, तो कोई एक टेरिडोफाइटा के लिए गलत पूछा गया है, आपको वो बताना है। तो यहाँ पे दिखता है कि बच्चा ये सैप्रोफाइट रूप में काम करते हैं, ठीक है। इनकी बॉडी डिप्लॉइड होती है, इनमें बीज पाए जाते हैं या इनमें फ्लावर एब्सेंट होते हैं। तो जैसा कि मैंने बताया जितने भी हमारे टेरिडोफाइट्स हैं ये कैसे होते हैं? क्रिप्टोगैमिया होते हैं। कैसे होते हैं? क्रिप्टोगैमिया होते हैं। क्रिप्टोगैमिया का मतलब होता है नो सीड, ना ही सीड होएंगे, ना ही फ्रूट होएंगे और ना ही फ्लावर होएंगे, ठीक है। इन्हीं को बोलते हैं हम लोग टेरिडोफाइट्स, ठीक है। सो यहाँ पे सेप्रोफाइटिक नेचर होता है, बिल्कुल सही बात है। इनकी बॉडी डिप्लॉइड होती है, बिल्कुल सही बात है। इनमें फ्लावर्स नहीं होते, बिल्कुल सही बात है। लेकिन इसने दे दिया इनमें बीज पाए जाते हैं, लेकिन बच्चा इनमें तो बीज पाए ही नहीं जाते, तो इसलिए जो आपका ऑप्शन नंबर थर्ड है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा। मैम एग्जाम सेंटर जो है वो कंदूरी पठानकोट में है, तो बच्चा अगर अ, आपको ऐसा लगता है कि मैम मेरा एग्जाम सेंटर में प्रॉब्लम आ रही है, तो जिस जगह पे आपका एग्जाम सेंटर है वहां का गूगल से आपको कहीं ना कहीं कॉन्टैक्ट नंबर तो मिल ही जाएगा, वहां पर आप रिंग करके कंफर्म कर सकते हैं कि कितने टाइम पे आपको एंट्री मिलेगी। ये भी बेस्ट ऑप्शन है, है ना। चलो जी, which are following is not true about bryophyte. बच्चा जो ब्रायोफाइट्स होते हैं इनको बोलते हैं एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम। क्या बोलते हैं? Amphibian, amphibian of plant kingdom. जी हाँ, प्लांट किंगडम के, पादप जगत के एम्फीबियन इनको हम लोग बोलते हैं। क्यों बोलते हैं?
क्योंकि बच्चा ये पानी में भी पाए जाते हैं और ये थल पे भी पाए जाते हैं। अब पूछा गया है कि इन चार में से कोई एक गलत दे रखा है, वो गलत पढ़ते हैं कि ma'am domain phase is gametophyte, इनका डोमेन फेज गैमेटोफाइट होता है, इनकी बॉडी हैप्लॉइड होती है, इन इनके स्पोर्स होते हैं या इनमें फ्लावर्स पाए जाते हैं। ब्रायोफाइट्स के अंदर फ्लावर्स नहीं पाए जाते। जी हाँ, ब्रायोफाइट्स के अंदर भी फ्लावर्स नहीं पाए जाते। जिनके अंदर फ्लावर्स पाए जाते हैं उनको एंजियोस्पर्म्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जिनके अंदर फ्लावर्स पाए जाते हैं उनको एंजियोस्पर्म्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एंजियोस्पर्म्स बोलते हैं। बच्चा आपके बायो के भी क्वेश्चन कराए हैं, देखो इधर मैंने आपको स्टैटिक से स्टार्ट कराया था, है ना। तो ये था आपका स्टैटिक का फर्स्ट क्वेश्चन कि मुंडा किसका डांस रूप है, तो मुंडा जो है वो झारखंड की जनजाति का एक डांस है। अगला क्वेश्चन था भारत के सबसे पुराने चर्च का नाम है सेंट फ्रांसिस और यह है कोचीन के अंदर बना है, जिसको 1510 में बनाया गया था। अगला question last supper Leonardo Vinci ने लिखी है। बच्चा किताबों के ऊपर आपका एक क्वेश्चन आता ही आता है, आप लिख के ले लो। अगला क्वेश्चन क्या है, तिलाना कौन से डांस का रूप है? भरतनाट्यम का रूप है। फिर आया था कि इनमें से सितार वादक कौन नहीं है, तो हमारा आंसर था उस्ताद अलाउद्दीन खान। फिर क्वेश्चन आया है आपका बायो के ऊपर, तो बायो के हमने तीन क्वेश्चन करे हैं। अब क्वेश्चन आएंगे फिजिक्स के ऊपर। बच्चा ब्लैक बॉडी किस प्रकार की रेडिएशन को अवशोषित करती है? काला पिंड जो होता है वह किस प्रकार के विकिरण को अवशोषित करता है? यहाँ पे आंसर देना है, बताओ राइट आंसर क्या जाएगा। इतनी ठंड में दार्जिलिंग में सेंटर दे दिया AOC ने। रजत भट्ट दार्जिलिंग जाओ, थोड़ा घूमो, उससे पहले एग्जाम दो और एक दिन घूम के आओ। कितनी अच्छी बात है, दार्जिलिंग में सेंटर दे दिया है। अब आपको करना क्या है, आप आराम से जाइए, एग्जाम दो, उसके बाद आराम से घूमो और मैडम के लिए हरी हरी चाय की पत्तियां ले आना, है ना। मैडम के लिए चाय भी ले गया ना दार्जिलिंग की। बताओ इतना अच्छा काम तो मिल गया कि दार्जिलिंग में सेंटर पड़ा है, फिर भी ऐसी बात करते हैं। My dear black body radiation जो होती है ये सारे रंगों को एब्जॉर्ब करती है, ये सारे रंग को एब्जॉर्ब करेगी। तो अगर ये सभी रंग को एब्जॉर्ब करेगी तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑल वेवलेंथ। यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? All wavelength. तो हम लोग मूव करेंगे यहाँ पे किसके साथ? सभी प्रकार की तरंग दैर्ध्य वाले रंगों के साथ। क्या बात है, मतलब यहाँ पे आपका जनरल साइंस का यानी कि जनरल स्टडी का क्विज चल रहा है एंड बच्चे हैं ही नहीं। बहुत बढ़िया, देखते हैं एक रेफ्रिजरेटर में कूलिंग सिस्टम कहाँ बना होता है? जी हाँ, जो आपके फ्रिज होते हैं, फ्रिज का काम क्या होता है? ठंडा ठंडा, कूल कूल। तो फ्रिज का काम होता है बिल्कुल अच्छे से चीजों को ठंडा ठंडा रखना। क्वेश्चन क्या आता है, रेफ्रिजरेटर में कूलिंग सिस्टम कहाँ पे बना होता है? बिल्कुल टॉप में होता है, मीडियम में होता है या नीचे होता है या कहीं भी बना सकते हैं। बड़ा ही प्यारा फिजिक्स का क्वेश्चन है, दो राइट आंसर क्या जाएगा? जोहन खान, रजत भट्ट, बिल्कुल जी माय डियर बॉटम में पाया जाएगा। कहाँ पाया जाएगा? बॉटम में पाया जाएगा। अगर यहाँ पे आज आप लोगों का अच्छा मुझे फीडबैक मिला तो मैं आपके AOC की जीएस की क्लास ले आऊंगी, लेकिन मुझे लग ही नहीं रहा कि बच्चे यहाँ पे इंटरेस्टेड भी हैं। रेफ्रिजरेटर व्हाट प्रोड्यूस कूलिंग, जी हाँ बच्चा, रेफ्रिजरेटर में ठंडक कैसे प्रदान होती है? बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है। ये तो हमको पता है कि फ्रिज का काम होता है ठंडा ठंडा रखना, लेकिन फ्रिज में ठंडक किस रूप से मिलती है? Ice which deposit on the freezer, जो फ्रीजर के ऊपर बर्फ जमी होती है उसके कारण, sudden expansion of compressed gas, संपीड़ित गैस के एक्सपेंशन द्वारा, वाष्पित द्रव के वाष्पन द्वारा, या फिर नन ऑफ दीज। तो बच्चा कोई भी चीज अगर कूलिंग इफेक्ट देती है तो वहां पे क्या पाया जाता है? एक्सपेंशन पाया जाएगा। क्या पाया जाएगा? एक्सपेंशन पाया जाएगा। तो बच्चा जो हमारी कंप्रेस्ड गैस होती है जब भी वो एक्सपेंड होती है तो वहां पे कूलिंग मिलती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन केमिस्ट्री का है, सबसे पहले पीरियोडिक टेबल किसने बनाया था? या फिर एग्जामिनर आपसे पूछ लेगा फादर ऑफ पीरियोडिक टेबल। दो बच्चा राइट आंसर क्या जाएगा? सबसे पहले पीरियोडिक टेबल किसने बनाया था? लेट्स सी कौन बच्चा इस क्वेश्चन का राइट आंसर दे पाएगा, ठीक है। और अगर हम देखें तो मैम जो हमारा एक पीरियोडिक टेबल था वो किसके ऊपर बेस्ड था? जो हमारा फर्स्ट पीरियोडिक टेबल था यह एटॉमिक मास के ऊपर बेस्ड था। किसके ऊपर? एटॉमिक मास के ऊपर बेस्ड था। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या जाता है? मेंडलीफ। बहुत बढ़िया, जी हाँ, मेंडलीफ जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो 1869 में मेंडलीफ ने हमें आवर्त सारणी दिया था जो कि आपके एटॉमिक मास के ऊपर बेस्ड था। अगला क्वेश्चन क्या है? The property by which metals can be beaten into sheet. जी हाँ, मेटल्स को शीट में बदलने वाली प्रॉपर्टी क्या कहलाती है? टेंसाइल, मेलेबिलिटी, विस्कोसिटी या टेंसाइल स्ट्रेंथ। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, मुझे नहीं लगता कि इस क्वेश्चन के आंसर में आपको कुछ सोचना पड़ सकता है। दो जल्दी से राइट आंसर क्या जाएगा बोलो जल्दी से। एसएससी जेई में भी आया था मैम मेंडलीफ टेबल, कब आया था? देखा तो मैम आपको हर वो चीज करानी है जो एग्जाम ओरिएंटेड होता है, लेकिन क्या है कि मैडम की कदर ही नहीं दिखाई दे रही। बच्चा राइट आंसर जाएगा मेलिएबिलिटी। राइट आंसर क्या जाएगा? मेलिएबिलिटी इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या जाएगा। ओ माय गॉड, उस प्रॉपर्टी का नाम बताओ जिससे हम मेटल्स को तार में बदलते हैं तो उसको बोलते तो हम लोग डक्टिलिटी हैं। अब ऑप्शन में डक्टिलिटी दिया ही नहीं हुआ, अब हम क्या निशान लगाएंगे? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो टेंसाइल स्ट्रेंथ, टेंसाइल विस्कोसिटी या मेलिएबिलिटी, दो राइट आंसर क्या जाएगा। अगर मुझे आज आप लोगों का फीडबैक अच्छा मिला तो आपके एग्जाम तक मैं डेली छह बजे आपकी क्लास ले लूंगी। जी हाँ, डेली छह बजे आपकी क्लास ले ली जाएगी, ठीक है। चलो जी, डेली छह बजे आपकी क्लास ली जाएगी। अगर आज यहाँ पे 50 बच्चे पूरे होते हैं तो माय डियर डक्टिलिटी को हम टेंसाइल के स्था-, स्थान पे बोलेंगे। मैंने कई बार पढ़ाया है, जी हाँ, कई बार मैंने बोला है कि डक्टिलिटी को हिंदी में क्या बोलते हैं? तन्यता बोलते हैं। डक्टिलिटी को हिंदी में हम क्या बोलते हैं? तन्यता बोलते हैं। अगला question, due to whose gravity does tide come? जी हाँ, किसके गुरुत्व आकर्षण के कारण ज्वार भाटा आता है? ज्वार भाटा आता तो ग्रेविटेशनल के कारण है, लेकिन किस किस के कारण? अर्थ ऑन मून, पृथ्वी पर चंद्रमा, पृथ्वी का चंद्रमा पर, पृथ्वी का सूर्य पर, पृथ्वी पर सूर्य और चंद्रमा के कारण, या पृथ्वी का चंद्रमा। ओ my God, बड़े ही प्यारे क्वेश्चन है। तो बच्चा आपसे यहाँ पे पूछा है टाइड क्यों आता है। जी हाँ, टाइडियल वेव कब आता है? सबसे पहला क्वेश्चन, अर्थ बीच में होता है। जी हाँ, अर्थ बीच में होता है, इधर से मून और इधर से सन, तो सन मून अर्थ, तो क्या लिखेंगे? Sun and moon on earth. जी हाँ, सन और मून जब पृथ्वी के ऊपर फोर्स लगाते हैं तो उसके कारण ज्वार भाटा आता है, जिसको हम टाइडियल वेव्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बहुत बढ़िया। चलो जी, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या जाएगा। अगला क्वेश्चन है ज्योग्राफी से, when do high tide rise in the ocean? सागर में हाई टाइड्स कब आती है? बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन। जी हाँ, सागर में हाई टाइड्स कब आते हैं? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। लेट्स सी कौन बच्चा इस क्वेश्चन का राइट आंसर देगा। जी हाँ, लेट्स सी कौन बच्चा इस क्वेश्चन का राइट आंसर देगा। कब आती है? तो बच्चा अर्थ के ऊपर या अर्थ के परपेंडिकुलर मून पाया जाएगा, ठीक है, और अर्थ के पैरेलल अगर क्या पाया जाएगा? सन पाया जाएगा। तो इस कंडीशन पे हाई टाइड्स आते हैं, इस कंडीशन पे हाई टाइड्स पाए जाते हैं। तो ये कंडीशन कब होती है बच्चा? या तो आपके पूर्णमासी पे होती है या फिर अमावस्या के दिन पे होती है, है ना? बिल्कुल जी। टाइड आने का रीजन क्या होते हैं? अर्थ सन और मून के बीच में है, ठीक है जी, बिल्कुल जी। चलो, तो ये हो गया आपका पूर्णमासी पे और अमावस की रात पे। अगला क्वेश्चन क्या है? Day and night are made, दिन और रात क्यों बनते हैं? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन। दिन और रात क्यों बनते हैं? मैम दिन और रात नहीं बनेंगे तो लाइफ साइकिल कैसे चलेगा? बिल्कुल जी। अब बताओ राइट आंसर क्या जाएगा।
बिल्कुल जी, जोहान, अर्जुन, रजत, दो जल्दी से राइट आंसर क्या जाएगा। तो बच्चा यहाँ पे बेसिकली हम दो ही चीज लेंगे, या तो स्पीड ऑफ रोटेशन या तो एक मिनट रोटेशन, रोटेशन दोनों जगह रोटेशन क्यों दे दिया, दोनों जगह रोटेशन क्यों दे दिया? आई एम सॉरी बच्चा, यहाँ पे due to speed of rotation, due to speed of rotation, इसने आंसर गलत कर दिया। एक जगह रेवोल्यूशन आना चाहिए था, एक जगह एक होता है रोटेशन, तो यहां लिख दो रेवोल्यूशन, रेवोल्यूशन। अब बताओ बच्चा किसके कारण पाया जाएगा? ओ माय गॉड, इस क्वेश्चन में मिस्टेक है। चलो इस क्वेश्चन को साइड करते हैं, मैं कल इसको ठीक करा के लिखवाऊंगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, in which year 14 major bank were nationalise in India? Bharat में 14 मुख्य प्रमुख बैंक का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष में किया गया था? दो राइट आंसर क्या जाएगा, कौन से वर्ष में किया गया था? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, दो राइट आंसर क्या जाएगा। भारत के अंदर अगर कोई आपसे पूछे आरबीआई, तो आरबीआई का कब किया गया था? 1949 में। जी हाँ, आरबीआई रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया 1949 में किया गया था। लेकिन बच्चा बाकी जो आपके 14 बैंक हैं, जैसे कि आपका आप बहुत सारे बैंक हैं इस टाइम तो, तो बच्चा जो 14 बैंक है इनका राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? 1969 में किया गया था। कब किया गया था? 1969 में किया गया था। अगला क्वेश्चन क्या है, ये मैंने कराया हुआ है बच्चा, जो नाबार्ड है इसकी फुल फॉर्म आपको बतानी है। हिंट दे दूं बच्चा, ये एग्रीकल्चर से रिलेटेड है। जी हाँ, ये एग्रीकल्चर से रिलेटेड है। बहुत प्यारा क्वेश्चन, दो राइट आंसर क्या जाएगा। सकेंद्र बच्चा पीडीएफ कैसे मिलेगा? आपको ऐप को डाउनलोड करना है। देखो मैं आपको बता देती हूँ पीडीएफ कैसे मिलेगा। मैं अपनी ही क्लास ओपन करके आपको दिखा रही हूँ। जी हाँ, मैं अपनी ही क्लास ओपन करके आपको दिखा रही हूँ कि पीडीएफ आपको कैसे मिलेगा। देखो बच्चा, ये मेरी क्लास ओपन, एक तो ये ऐड बहुत ज़्यादा आती है ना, बिना ऐड का तो हम क्या ही कर सकते हैं, इतनी सारी ऐड आती है कि ओ हो हो। चलो जी, सो माय डियर, ये मेरी क्लास आपको दिखाई दे रही है ना, तो मेरी क्लास में आप क्या करेंगे कि इस मोर पे जाएंगे। अब आप इस मोर पे जा रहे हैं तो यहाँ पे देखो आपको क्या दिखाई दे रहा है, और मोर दिखाई दे रहा है ना। तो यहाँ दिख रखा है डाउनलोड द डेली क्विज। तो बच्चा मटेरियल लेने के लिए, जी हाँ, हमारे स्टडी मटेरियल को लेने के लिए आप लोग यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिंक पे क्लिक करेंगे तो तुरंत हम सबसे पहले ऐप डाउनलोडेशन का ऑप्शन आएगा। आपको ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे कैटेगरी पे, तो यहाँ पे आप देखेंगे डेली क्विज करंट अफेयर्स, तो यहाँ पे आपको सारे नोट्स एंड आर्टिकल्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको सारे के सारे आर्टिकल्स मिल जाएंगे, डेली के जितने भी नोट्स हैं सारे के सारे आपको यहीं पे मिलेंगे, ठीक है मेरे बच्चा। चलो जी, अब हम देखते हैं इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ जाएगा। बच्चा एग्रीकल्चर के लिए ये बैंक बनाया गया है। क्या बनाया गया है? बैंक बनाया गया है। तो नेशनल बैंक फॉर एग्रीकल्चर तक तो ठीक है, उसके आगे क्या है? रिसर्च एंड डेवलपमेंट आएगा। क्या आएगा?
National Bank for Agriculture and Rural Development. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। ठीक है, ये देखो सोशल मीडिया पे बच्चा एक बात बताओ तुम्हें, एक मैम प्रेम के पैंतीस टुकड़े के आरोपी कब सुधरेंगे? बच्चा सुधरना बिगड़ना हमारे हाथ में है, हम चाहे तो सुधरे, हम चाहे तो बिगड़े, ये सब हमारे हाथ में होता है। One rupee note and coins on small coins issues in India by, Bharat में एक रुपए के नोट तथा सिक्के या छोटे सिक्के कहाँ से जारी किए जाते हैं? बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है। जी हाँ, जो हमारे एक रुपया है ना, बिल्कुल जी, एक रुपया कहाँ से इशू होता है? Reserve Bank of India, Government of India, State Bank of India या यूनियन ट्रस्ट ऑफ इंडिया। कोई भी यहाँ पे आरबीआई का नाम मत लेना। आरबीआई से भी पहले कहीं और से परमिशन आती है। आरबीआई से पहले परमिशन कौन देगा? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया देगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर टू। राइट आंसर क्या जाएगा? ऑप्शन नंबर टू जाएगा। अगला question, the symbol of freedom struggler of eighteen seven, बच्चा अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हमारी हुई थी, अठारह सौ सत्तावन स्वाधीन संग्राम क्रांति का प्रतीक क्या था? दो स्वाड, रुमाल, बाज, कमल या रोटी। बहुत प्यारा क्वेश्चन, दो राइट आंसर क्या जाएगा? जी हाँ, अठारह सौ सत्तावन चमक उठी सन सत्तावन में वह तलवार पुरानी थी, बुलदले हर बोलो के मुख हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। तो राइट आंसर क्या जाएगा? राइट आंसर जाएगा कमल और रोटी। जी हाँ, कमल और रोटी इनका क्या था? प्रतीक पाया गया था। अगला क्वेश्चन क्या है? Which of, which of the following center was the first recaptured by British war in the 1857? जी हाँ, 1857 के बाद जी जो हमारा 1857 का युद्ध हुआ था, जब उसमें हम भारतीय हार गए थे, तो आपके अंग्रेजों ने सबसे पहले कौन से राज्य पे कब्जा किया था? तो बच्चा इन्होंने क्या किया था? इन्होंने बहादुर शाह जफर को, बहादुर शाह जफर को बंदी बना के रंगून भेज दिया था। कहाँ भेजा था? जी हाँ, रंगून में भेज दिया था। तो बच्चा बहादुर शाह जफर उस टाइम दिल्ली के सल्तन, सल्तनत में थे, तो राइट आंसर क्या जाएगा? दिल्ली जाएगा। जिसको देखो दिल्ली पर आक्रमण करता है, है ना? बिल्कुल जी।
बिरत ज्वार क्या होता है? बिरत ज्वार जोहन खान, बच्चा थोड़ा इंग्लिश बोलो, बिरत जोहन समझ नहीं आ रहा आप क्या बोल रहे हो। अगला क्वेश्चन क्या है? Who was the leader of Bareilly rebellion? बच्चा 1857 में सिर्फ झांसी में नहीं, बहुत जगह हमारे क्या हुए थे, लोगों ने इस संग्राम में पार्टिसिपेट किया था। तो बरेली से जो विद्रोह के नेता शामिल हुए थे वो कौन थे? जी हाँ, बरेली से जो हमारा 1857 का विद्रोह हुआ था उस विद्रोह के नेता कौन थे? वो थे खान बहादुर, कंवर सिंह, मालूवीर या फिर बिरजिस कादिर। बोलो जी राइट आंसर क्या जाएगा? जी हाँ, 1857 के संग्राम में बरेली रेबिलियन से कौन आए थे? दो राइट आंसर जल्दी से क्या जाएगा? तो बच्चा इसका नाम क्या है? इनका नाम था कंवर सिंह। जी हाँ, कंवर सिंह जो थे ये हमारे बरेली से उठे थे। जी हाँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है? एनवायरमेंटल साइंस का अगला क्वेश्चन आ गया। Acid rain is caused by the environmental pollution due to. जी हाँ, अब ये क्वेश्चन यहाँ पे ना, ये टाइपिस्ट हो गए, टाइपिस्ट हो गए हमारे पागल। 24 क्वेश्चन को क्या लिख दिया है? 31 लिख दिया है। चलो जी, acid rain is caused by the environmental pollution. My dear, जो एसिड रेन होती है वह किसके कारण होती है? अगर कोई पूछे एसिड रेन का पीएच मान कितना होता है तो क्या लिखेंगे? लेस देन 5.6। 5.6 से कम अगर वर्षा का पीएच मान पाया जाएगा तब वह एसिड रेन पाई जाएगी। ठीक है, अब यहां दे रखा है carbon, nitrogen, none of this, oxide and sulphur, phosphorus and sulphur. तो हमको अच्छे से पता है कि सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइड से, सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइड से ही हमारी एसिड रेन बनती है। आज मैंने अभी हिस्ट्री भी करा दी, ईवीएस करा रही हूँ, स्टैटिक भी करा दिया, साइंस भी करा दी, ज्योग्राफी भी पढ़ा दी। अब आप देख लो आपके जीएस के पेपर में कितना कुछ आने वाला है। बच्चा एरोसोल का एग्जाम्पल दो। एरोसोल जो है बच्चा यह एक प्रकार का पॉल्यूटेंट है। जी हाँ, यह एक प्रकार का प्रदूषक है जिसमें आपके टीनी टीनी पार्टिकल्स पाए जाते हैं, जिसमें आपके टीनी टीनी पार्टिकल्स पाए जाते हैं, यह वही है। अब बताओ जी, अगर हम बात करें एरोसोल, तो क्या एरोसोल का संपर्क दूध से होगा? नहीं, पानी से नहीं, खून से नहीं, लेकिन स्मोक से पाया जाएगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्मोक हो जाएगा। ठीक है, चलो जी हो गया। चलो जी आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। तो अगला क्वेश्चन क्या है? Which was the major polluted responsible for the Bhopal gas tragedy? Bhopal gas tragedy के लिए क्या चीज जिम्मेदार? ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है, हर एग्जाम में आएगा, चाहे वो आपका एसएससी का एग्जाम हो, चाहे वो आपका सीआईएसएफ का एग्जाम हो, चाहे वो बीएसएफ। तो बच्चा AOC के लिए भी ऐसे क्वेश्चंस तैयार कर लो, फिर मत कहना कि मैम ने बताया नहीं था। ठीक है, तो बच्चा जल्दी बताओ राइट आंसर क्या आ जाएगा। जी हाँ, जल्दी से बताओ राइट आंसर क्या आ जाएगा इस क्वेश्चन का। बोलो बोलो बोलो, जल्दी जल्दी बोलो।
और फिर मैं आपको कुछ और भी दिखाने वाली हूँ। जी हाँ, जल्दी से बोलो, फिर मैं आपको कुछ और भी दिखाने वाली हूँ। बिल्कुल जी, एक लास्ट मिनट प्रिपरेशन का भी कुछ आइडिया है मेरे पास आप लोगों के लिए, लेकिन जल्दी से इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो, क्या जाएगा? मिथाइल आइसोसाइनेट जाएगा। क्या जाएगा? मिथाइल आइसोसाइनेट जाएगा। ठीक है, अभी अभी भोपाल से एसएसबी देकर आ रहा हूं, मिथाइल आइसोसाइनेट। जी बिल्कुल मेरे बच्चा, बच्चा आप लोगों की लास्ट मिनट प्रिपरेशन के लिए, जी हाँ आप लोगों की लास्ट मिनट की प्रिपरेशन के लिए भी कुछ हमारे पास में है। तो बच्चा अगर किसी का अभी तक भी ये है कि मैम मैं AOC की तैयारी कर पा रहा हूँ लेकिन मेरे पास अभी टाइम नहीं है, तो बच्चा ये एक क्रैश कोर्स है AOC का, ठीक है, जो कि कल से स्टार्ट होने जा रहा है। मैं कल से क्लास स्टार्ट कर रही हूँ, तो इसका प्राइस अभी आपको मिल रहा है नौ सौ उन्नीस रुपये में। तो अगर कोई ऐसा बच्चा है जिसकी अभी भी AOC की तैयारी नहीं हुई है और वो चाहता है कि उसकी AOC की तैयारी हो जाए, तो सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ में, यानी कि नौ सौ उन्नीस रुपीज़ में आपको ये बैच मिल जाएगा। इसके लिए आपको कोड लगाना है वाई फोर थ्री वन। जी हाँ, तो ये कोड लगाए वाई फोर थ्री वन। और AOC की अगर अभी भी तैयारी चाहिए तो जल्दी से कर लो अपने आप को एनरोल, क्योंकि एक हफ्ते में भी मैं यहाँ पे दो घंटे की साइंस पढ़ा रही हूँ। हर सब्जेक्ट यहाँ पे दो घंटे पढ़ाया जाएगा और क्या पता लास्ट मिनट की प्रिपरेशन में आपका एग्जाम क्लियर हो जाए। तो नौ सौ उन्नीस रुपये में अगर बैच चाहिए तो अभी के अभी कोड क्या लगाइए, जल्दी से कोड लगाइए वाई फोर थ्री वन। जी हाँ, कोड वाई फोर थ्री वन लगाइए, जल्दी से इस बैच को अवेल कर लीजिए। ठीक है, आज की क्लास कैसी लगी मुझे बताइएगा जरूर। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं डेली ये क्लास लेके आऊं आधे घंटे की, तो कमेंट के अंदर पिन कीजिएगा, मैं डेली AOC के लिए एक हफ्ते लगातार आपकी क्लास लेके आऊंगी। अभी के लिए चलती हूँ, जय हिंद बच्चा।